Hello everyone, welcome back to my channel. मैं ज्योति फिर से हाजिर हूँ आप लोगों के सामने एक नई रेसिपी के साथ, यानी कि ढाबा स्टाइल पनीर रेसिपी की। जी हाँ, ढाबा स्टाइल आज हम पनीर बनाने वाले हैं। इसमें मैंने एक दो मसाले कुछ अलग डाले हैं, लेकिन वो भी आप लोगों के पास घर में ही होंगे। अगर ना हो तो ला सकते हैं, लेकिन अगर अगर आप ना लाना चाहें तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, उन मसालों के बिना भी ये रेसिपी बनाई जा सकती है। हाँ, अगर आप वो मसाले डालेंगे ना तो आपका दिल खुश हो जाएगा और मतलब कि जीभ तो ये मान लो कि बार बार इसको ही बनाना चाहोगे आप लोग, और आपकी ज़ुबान से ये ना टेस्ट जाने नहीं वाला है कई दिनों तक। तो ये ढाबा स्टाइल पनीर की रेसिपी इतनी ज़्यादा टेस्टी है, मतलब कि इतनी ज़्यादा फ्लेवरफुल है कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। बस ये हो कि अगर आपके पास मसाले जो मैं बताने जा रही हूँ वो आप कहेंगे कि वो मसाले इस सब्जी में रहे डलेंगे तो कैसा टेस्ट आएगा, लेकिन यकीन मानिए, ट्रस्ट रखिए, जो मैं मसाले आपको बताने जा रही हूँ वो मसाले इतने ज़्यादा मतलब कि खाए होंगे सभी लोगों ने, है ना। तो आगे वीडियो में आप देखिएगा कि मैं इसमें कौन से ऐसे मसाले डालने वाली हूँ जिसको आपको देखकर या सुनकर शौक हो जाएँगे कि इस मसाले के साथ भी पनीर की रस सब्जी को बनाया जा सकता है। जी हाँ, आप सब चौंकने वाले हैं। तो आइए देख लेते हैं हमने इसको कैसे प्रिपेयर किया है और वो कौन सा ऐसा मसाला है जिससे मैंने इस ढाबा स्टाइल पनीर रेसिपी को बना करके तैयार किया है। तो आइए चलते हैं बनाने के लिए। तो गाइज़ यहाँ पर लिया है पनीर। पनीर आप जितना मर्जी ले लीजिए क्वांटिटी में, मतलब कि जितना भी आपको बनाना है सिंपल उतना ले लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने पनीर पनीर के क्यूब्स कर लिए हैं। पनीर में मैंने डाली है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी हल्दी है, है ना। इन दोनों चीज़ों को मिक्स करते हुए मसाले के साथ, इन्हीं दो मसालों के साथ हमको मिक्स करना है ताकि बढ़िया से कोट हो जाए और पनीर पर एक बढ़िया सा कलर आ जाए, ठीक है। पनीर को कर दिया हमने साइड में और गैस पे रख दी है कढ़ाई। यहाँ पर मैंने तेल लगाया है तीन से चार बड़े चम्मच सरसों का तेल। आप जो भी कुकिंग ऑयल खाने में खाते हो वो आप लगा लीजिए। चलिए पनीर के पीसेस को हम यहाँ फ्राई कर ले कर रहे हैं दो से तीन मिनट के लिए, पलट पलट के गोल्डन फ्राई हमको इसको करना है। गाइज मेरे से एक गलती हो गई यहाँ पर कि मैंने इसको ना सिल्वर की कढ़ाई में फ्राई करा, तो ये क्या हो गया ना कि देखिए इस तरीके से जो है चिपक गई है पनीर के पीसेस। कोई परेशानी नहीं है, अगर आपके पास नॉन स्टिक की कढ़ाई नहीं हो तो आप भी इसी तरीके से कर सकते हैं, बस थोड़ा सा चिपकता है पनीर और कोई बात नहीं है। सिल्वर की कढ़ाई में भी पनीर बहुत ही ज़्यादा मस्त बनता है। अगर आपके पास नॉन स्टिक की हो कढ़ाई तो आप उसमें पनीर को फ्राई कीजिए, उसमें बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। चलिए, पनीर फ्राई होकर मैंने साइड में रख दिया था। इसमें डाले हैं मैंने थोड़े से खड़े मसाले, ठीक है। उसके बाद आज आधा छोटा चम्मच ज़ीरा है। उसके बाद मैंने डाला है यहाँ पर अदरक और लहसुन का दरदरा सा कुटा हुआ पेस्ट, दो चम्मच डाला है मैंने, ज़्यादा नहीं। इन दोनों इन सब चीज़ों को ना हम लोगों को एक से दो मिनट के लिए फ्राई करना है। जैसे ही फ्राई हो जाए इसमें डालेंगे हम दो बारीक कटी हुई प्याज। जी हाँ, यहाँ पर हम प्याज को पीस के नहीं ले रहे हैं, काट के लेंगे, ठीक है। चलिए, इस प्याज को भी ना हमको हल्का गुलाबी होने तक फ्राई करना है, या फिर आप ब्राउन भी कर सकते हैं। चलिए, यहाँ पर जो प्याज है मैं फ्राई कर रही हूँ और बढ़िया से प्याज मेरा यहाँ पर फ्राई भी हो चुका है। चलिए, अब डालते हैं हम यहाँ पर टमाटो की प्यूरी। तो यहाँ पर टमाटर की जो प्यूरी ली है मैंने ली है यहाँ पर दो से तीन टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ के, ज़्यादा बड़े बड़े टमाटर नहीं थे, मीडियम साइज़ के थे। और अब मैंने डाला है टमाटर की प्यूरी। टमाटर की प्यूरी को आपको इतना फ्राई करना है कि मानो इससे ऑयल जो है सेपरेट होने लग जाए, है ना। ये देखिए, अभी तो एकदम वाइट वाइट सा लग रहा है हमारी टमाटर, और बढ़िया से टमाटर का कच्चापन निकल जाए, बढ़िया से फ्राई हो जाए टमाटर, इतना हमको टमाटर को फ्राई करना है। अगर आपको जल्दी फ्राई करना है टमाटर को तो आप यहाँ पर नमक डालकर भी अपने टमाटर को फ्राई कर सकते हैं। चलिए, टमाटर फ्राई मेरे हो गए हैं, ऑयल सेपरेट हो गया। अब डालते हैं इसमें मसाले। तो मसालों में सबसे पहले मैं यहाँ पर डाल रही हूँ डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर। मसाले ध्यान से देखते रहिएगा। इसके बाद मैं डाल रही हूँ एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी जाएगी हल्दी, ठीक है। हल्दी के बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर यानी देगी मिर्च। चलिए, इसके बाद आधा छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच सौंफ पाउडर, एक चम्मच जाएगा किचन किंग मसाला, और अब है आधा छोटा चम्मच पाव भाजी मसाला। जी हाँ, और अब ये गया लास्ट में आधा छोटा चम्मच सांभर मसाला। अगर आपके पास सांभर मसाला ना हो तो आप यहाँ पर मटर पनीर मसाला भी डाल सकते हैं। चलिए, इसके बाद मैंने डाला है थोड़ा सा काला नमक और स्वाद के अनुसार सफ़ेद नमक। देखिए, इन सब चीज़ों को ना मसालों को डालकर बिना पानी डाल के सिर्फ एक मिनट के लिए हमको फ्राई करना है एकदम लो फ्लेम पर, ताकि जो मसाले हैं ना, जो भी हमने मसाले डाले हैं वो एकदम बढ़िया से धीमी धीमी आंच पर एकदम एक मिनट के लिए बस फ्राई हो, ज़्यादा नहीं। और जैसे ही एक मिनट हो जाए आप इसमें पानी डालिए थोड़ा सा और अपने मसालों को अब फ्राई कीजिए बढ़िया से। इसको भी हमको फ्राई करना है मसालों को, क्योंकि मसाले हमारे जलने नहीं चाहिए बिल्कुल भी, और आप थोड़ा थोड़ा पानी इसमें डालते जाइए और मसालों का कच्चापन बिल्कुल निकल जाए, एकदम सौंधी सौंधी खुशबू आए हमारे मसालों में से। इस तरीके से आपको मसाले को भूनना है। भुनाई बहुत ज़रूरी है आपके मसालों की। जब तक आपके मसालों की भुनाई बढ़िया से नहीं होगी, फ्लेवर बढ़िया से नहीं निकल के आएगा मटर पनीर में। चलिए, मसाला मेरा यहाँ पर बढ़िया से फ्राई हो चुका था। दो से तीन मिनट मैंने लो फ्लेम पर एकदम मसाले को अपने फ्राई करा है। अब डाले है मैंने यहाँ पर मटर। मटर मैंने लिए है एक छोटी कटोरी। ठीक है, मटर आप कोई भी ले सकते हैं, सर्दियों वाली या फिर फ्रोज़न मटर जो भी आती है वो आप लेकर इसमें फ्राई कीजिए। चलिए, अब मैंने इसमें लगाया है पानी। जितनी आपको ग्रेवी रखनी है है ना, उतना पानी डालकर अपनी ग्रेवी को एडजस्ट करते हुए पानी इसमें लगा लीजिए और बस मिक्स कर कर इसको एक बॉईल आने के बाद है ना, लो फ्लेम पर, लो फ्लेम पर या लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको आप कुक होने दीजिए। जितनी बढ़िया से कुक होगी उतनी ही ज़्यादा हमारी सब्ज़ी निखर कर आएगी, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया है। ठीक है, जैसे ही अब फ्राई हो जाएगा मसाला, इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच पिसी हुई चीनी। जी हाँ, अब आप कहेंगे पिसी हुई चीनी, इससे तो मीठी मीठी हो जाएगी सब्जी। नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। जो हमने इसमें मसाले डाले हैं ना, उन सब मसालों को चीनी क्या करेगी ना, उसको बैलेंस करेगी और एक अपना एक फ्लेवर भी देगी हमारी चीनी। मीठी बिल्कुल भी नहीं होगी सब्जी, इस बात की गारंटी है। चलिए, चीनी डालने के बाद एक मिनट के लिए ढक के रख दीजिए और जैसे ही आप ढक्कन हटाएँगे ऑयल सेपरेट हो चुका होगा हमारी ग्रेवी में से। आप देख रहे हैं ग्रेवी हमारी यहाँ पर पक कर तैयार हो चुकी है। चलिए, अब डालते हैं हम अपने यहाँ पर फ्राई किए हुए अपने पनीर के पीसेस, ताकि जो अब कसर रह गई है, है ना, वो जो पनीर के पीसेस हैं अब उनमें थोड़ा सा मसाला का फ्लेवर है ना वो भी चला जाए। सिर्फ 20 से 30 सेकंड के लिए हमको यहाँ पर पनीर को मसाले के साथ फ्राई करना है। जैसे ही 20 सेकंड हो जाए उसके बाद हमको डालना है यहाँ पर बारीक कटा हुआ हरा धनिया, या फिर आप कस्तूरी मेथी भी ले सकते हैं। ठीक है, आपने देखा ना कि मैंने दो जो मसाले बताए, पाव भाजी मसाला और सांभर मसाला, इन दो का जादू ऐसा चलेगा कि आपका पनीर, मटर पनीर इतना ज़्यादा डिलीशियस बन जाएगा कि आप हैरान ही हो जाएँगे। चलिए गैस को बंद करते हैं और चलते हैं सीधा सर्व के लिए। तो यहाँ पर मैंने ले ली है सिंपली एक प्लेट, क्योंकि मुझे ठंडी भी करनी थी जल्दी से, सबको भूख लग रही थी, खुशबू इतनी अच्छी आ रही थी मेरे किचन में से, तो, तो सब कह रहे थे थोड़ा जल्दी करो जल्दी बनाओ, तो मैंने सीधा प्लेट में ही इसको सर्व करा है।
तो आप देख रहे होंगे अभी भी स्टीम निकल रही है पनीर में से, अभी भी गर्म है बहुत ज़्यादा। तो बस मैंने इसको मटर पनीर को सर्व किया है। और आप इसकी ग्रेवी का टेक्सचर देख सकते हैं कि कितना बढ़िया टेक्सचर आया है, है ना। आप इसको किसी भी चीज़ के साथ सर्व करें, पूड़ियों के साथ, चावल के साथ, किसी भी चीज़ के साथ, लेकिन एक बार ट्राई करना तो गाइस ज़रूर बनता है मेरे कहने से। लेकिन जब तक आप ट्राई नहीं करेंगे ना तो आपको पता कैसे चलेगा कि जो मैं चीज़ बता रही हूँ या जिस चीज़ का मैं आपको ट्रस्ट दिला रही हूँ वो एकदम सही भी है या नहीं, है ना। ये बात तो आपको ट्राई करने के बाद ही पता चलेगी। तो ये देखिए तैयार है गर्मा गर्म ढाबा स्टाइल पनीर, मटर पनीर रेसिपी। तो लग रही है ना एकदम डिलीशियस। तो कौन कौन ट्राई करने वाला है इसको जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइएगा ज़रूर, मुझे आपके कमेंट का हर बार इंतज़ार रहेगा। तो मिलूँगी गाइस अगली बार एक नई रेसिपी के साथ। और हाँ, अगर पसंद आई हो तो लाइक करने में कोई भी कंजूसी ना करें, और जो भी मेरे चैनल पर पहली बार आए हो वो सब्सक्राइब किए बिना जाइएगा नहीं। तो like, share and subscribe. Take care and bye bye.